Hey guys, welcome back to our channel gossip with suman. तो हैप्पी संडे, आप सबका संडे कैसे जा रहा है बताना। और आज तो धूप बहुत अच्छी निकली हुई है वाकई में, और हो सकता है कि आने वाले टाइम में ठंड भी हो। और कल तो सबको पता है कि क्रिसमस डे है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। और टॉपिक है फरमान मलिक की फैमिली के ऊपर। और टॉपिक क्या है, आप सबको पता है कि ज़ैद बहुत ज़्यादा बीमार है इस टाइम पे। डेली उनके व्लॉग्स जो है ज़ैद के आ रहे हैं कि वो बीमार है। लेकिन जैसा मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि बच्चे को नहीं दिखाना चाहिए, लेकिन अब वो लोग नहीं मान रहे तो क्या कर सकते हैं। तो उसी बीच में जब आज इनका एक व्लॉग आया तो काफ़ी लोगों ने इतने नेगेटिव कमेंट्स किए हुए थे। और कमेंट्स किसके लिए थे? कमेंट्स थे घायल मलिक के लिए। घायल मलिक को लेके काफ़ी लोगों ने बोला है कि ये सौतेली माँ है, इसी ने जो है बच्चे को बीमार किया है, ये सब इसी का किया धरा है, अदरवाइज़ वो बच्चा बिल्कुल ठीक था। तो कुछ कमेंट्स यहाँ पे हैं, मैं आपको रीड करके दिखा दूँ, ज़रा देख लेना। ये सब पायल ने किया है। जब अरमान और गोलू बाहर गए, पायल जल गई, उसने ज़ैद का ये हाल कर दिया ताकि वो कहीं जाए ना इकट्ठे। गोलू बस ज़ैद में बिजी रहे और ये छोटे कपड़े डाल के घूमे। अयान को इसने जान के हॉस्पिटल लेके गई, उसे कुछ हुआ भी नहीं था ताकि इसे बच्चों की नज़र न लग जाए। तो देखिए, ये कहना बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं कहना चाहिए। और यार ये एक बात बताओ, ये कौन सी सदी में जी रहे हो? ये सब चीज़ें ना बहुत पहले होती थी कि ये सौतेली माँ है, इसने कुछ कर दिया होगा। आज के टाइम में ये चीज़ें कहाँ है? और अगर ये लोग दोनों इकट्ठी रह रही हैं ना, तो कुछ ना कुछ देखो कॉम्प्रोमाइज़ वगैरह कुछ ना कुछ ऐसा हुआ होगा, तभी ये लोग जो हैं आज इकट्ठे दिखते हैं, चाहे अंदर की कोई भी बात हो, लेकिन व्लॉग में ये लोग जो है ना बहुत प्यार से रहते हैं और यही चीज़ सबको ये दिखाते हैं। और सेकंड, एक किसी ने ये भी comment किया था कि ज़ैद के स्टेप मदर पायल उसे हेट करती है, बस सामने प्यार करने का नाटक करती है। ज़ैद का का बार बार बीमार होना सडनली और बाकी दोनों बच्चों का हेल्दी रहना, कुछ तो गड़बड़ है। तो देखिए, आप सबको पता है कि वो बच्चा जो है ना पहले से वीक है, और वीक होने की वजह भी सिर्फ ये थी उसकी कि वो जब छोटा था तो उसका एक ऑपरेशन हुआ था, आप सबको पता है अपेंडिक्स उसका I think निकाल दिया गया था उस टाइम पे। तो उसी के बाद से जो है ना बार बार वो जो है जल्दी जल्दी बीमार हो जाता है, क्योंकि छोटी सी उम्र में देखो एक तो इम्यून सिस्टम वैसे ही इतना वीक होता है छोटे बच्चों का, और ऊपर से फिर आ, अब उनके लिए जो ये वेदर है ये भी एक नया है, सर्दियाँ पहली सर्दी हैं उनकी, तो इस चीज़ में ना कहीं ना कहीं वो दोनों बच्चे इसलिए हेल्दी भी रहते हैं क्योंकि टचवुड वो दोनों शुरू से ठीक है, ऐसा कुछ हुआ नहीं। बात की सिर्फ ये है कि हाँ नज़र भी लग जाती है। देखो वो बच्चा बहुत ज़्यादा मतलब क्यूट है, बहुत प्यारा लगता है, उसकी स्माइल ही बहुत ज़्यादा अच्छी है, अट्रैक्टिव है वो। कुछ कुछ बच्चे होते भी है कि बहुत ज़्यादा मतलब अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं, तो वो बच्चा बिल्कुल वैसा ही है। तो देखिए ये कहना गलत है कि यार देखो क्रिटिसाइज़ करो, लेकिन हाँ जब कुछ नेगेटिव दिख रहा है तो सही में लोग क्रिटिसाइज़ करते भी है और उनको एक्सेप्ट करना चाहिए। लेकिन जहाँ गलत है तो उस चीज़ को देखो नहीं बोलना चाहिए कि भाई नहीं ऐसा हुआ होगा, नहीं, वो बच्चा खुद से ही बीमार हो जाता है क्योंकि उसका इम्यून सिस्टम शायद वीक है।
और तो और घायल के खुद के अपने तीन बच्चे हैं, तो वो क्यों उस बच्चे को जो है ऐसा करेगी, सोचने वाली बात है। अगर देखो किसी का बच्चा नहीं होता ना, वो पहले के टाइम होता था कि किसी का बच्चा नहीं हो दूसरे के बच्चे को देख के जल रही है, ये सब चीज़ें बहुत पहले होती थी यार। अब तो खैर इतना टाइम बदल चुका है, अब तो खैर ये चीज़ें कहीं देखने को भी नहीं मिलती। तो ये चीज़ें बड़ी गलत है, लोग बोलते हैं उसको ऐसा ऐसा कि ऐसी है। तो एक बार पहले जो है comment रीड कर रही थी तब वो रो भी पड़ी थी इस चीज़ को लेके, क्योंकि जब से ज़ैद हुआ है तब से लोग उसको ऐसे हेट कमेंट्स कर रहे हैं कि यही बीमार करती है बार बार इस बच्चे को। क्रिटिसाइज़ की बात करें तो देखो क्रिटिसाइज़ किया भी है पहले, क्योंकि जैसा कि बच्चा बीमार है, लोगों ने बार बार इनको comment किए हैं कि कम से कम तो ना तुम जो है व्लॉग एक दो दिन बंद कर दो और प्लीज़ अपने बच्चे पे ध्यान दो, एक ही बच्चा है तुम्हारा और बच्चा इतना ज़्यादा बीमार है और कैसे माँ शॉपिंग कर सकती हैं। तो ये चीज़ नहीं अच्छी लगी थी। घायल जो है कल के व्लॉग में दिखा भी रही थी कि इन्होंने जो है कुछ ऑर्डर किए हैं, डाल डाल के दिखा रही है हमने यहाँ से किए। बेशक ही मैं कहती हूँ कि चाहे वो प्रमोशनल जो है एक वीडियो होगी, लेकिन ये चीज़ गलत है। आपका बच्चा बीमार है और आपकी जो है ना थोड़ा इमोशनल कह लो या इमोशंस कह लो, बिल्कुल ही अलग दिख रहे थे उस टाइम पे। हम तो फिर भी यार प्रे करेंगे बच्चे के लिए, बच्चे सबके एक बराबर है, बच्चा किसको प्यारा नहीं होता, और हम प्रे करेंगे जल्दी से बच्चा ठीक हो जाए। और प्लीज़ इस टाइप के जो है ना हेट कमेंट्स मत किया करो, अच्छा नहीं लगता, क्योंकि और लोग भी होते हैं एक्चुअली हेट comment से क्या होता है, एक इंसान ने क्या उसको देख के सब कमेंट्स करेंगे कि हाँ ऐसे ही हुआ होगा, ऐसे ही हुआ होगा। तो ठीक है गाइज़, आप लोगों का क्या कहना है comment करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये पॉडकास्ट पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में। बाय।